नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand कैबिनेट की बैठक में 40 प्रस्तावों पर मुहर। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन की अध्यक्षता में Jharkhand कैबिनेट की बैठक बुधवार 15 मार्च 2023 को संपन्न हुई। इस बैठक में कुल 40 प्रस्तावों पर मुहर लगी। इसके तहत राज्य में होल्डिंग टैक्स के निर्धारण में बदलाव किया। वहीं शैक्षणिक संस्थानों को होल्डिंग टैक्स में शर्तों के साथ पचहत्तर प्रतिशत की छूट दी गई। इसके अलावा अन्य प्रस्तावों पर भी मुहर लगाई गई है। बता दें, Jharkhand कैबिनेट की बैठक के बाद कैबिनेट के प्रधान सचिव अजय कुमार सिंह ने बताया है कि इसमें कुल 40 प्रस्ताव पर मुहर लगी है। इसके तहत Jharkhand नगर पालिका संपत्ति कर निर्धारण संग्रहण एवं वसूली संशोधन नियमावली 2022 के नियमों में बदलाव को स्वीकृति दी गई, यानी होल्डिंग टैक्स के निर्धारण में बदलाव हुआ है। बताया गया है कि इसके तहत एक प्रमंडल में जितने भी नगर निकाय हैं उस सभी नगर निकायों का जो दर निर्धारित है उसका औसत निकाल जाए और फिर औसत निकालने के बाद उस नगर निकाय का होल्डिंग टैक्स तय किया जाए। मौसम विभाग के अनुसार Jharkhand के 24 में से 15 जिलों में शुक्रवार को ओलावृष्टि होगी। इसकी सबसे ज़्यादा मार किसानों पर पड़ेगी। खेती में लगे गेहूं, सरसों, दलहन, फल एवं सब्जियों पर इसका विपरीत असर पड़ेगा। मौसम विभाग ने यह जानकारी दिया है कि इसमें कहा गया है कि राज्य के पूर्वी तथा निकटवर्ती मध्य भागों में कुछ जगहों पर ओलावृष्टि की संभावना है। बता दें, भारत मौसम विज्ञान विभाग के Ranchi स्थित मौसम केंद्र ने जो नक्शा जारी किया है उसमें कहा गया है कि गढ़वा, पलामू, चतरा, कोडरमा, हजारीबाग, लातेहार, लोहरदगा, सिमडेगा और गुमला को छोड़कर Jharkhand के शेष जिलों में कहीं-कहीं ओलावृष्टि होने की संभावना है। खेत में लगी फसलों पर इसका बुरा असर पड़ सकता है। वहीं Ranchi के हिनू स्थित मौसम केंद्र की ओर से बुधवार को 15 मार्च को Jharkhand राज्य में कृषि क्षेत्र पर ओलावृष्टि का प्रभाव आधारित पूर्वानुमान में कहा गया है कि इस ओलावृष्टि की वजह से गेहूं के दाने देर से पकेंगे। Jharkhand शिक्षक नियुक्ति नियमावली में बदलाव। Jharkhand में नियुक्ति नियमावली में संशोधन के बाद अब नियुक्ति प्रक्रिया भी शुरू हो गई है। कार्मिक विभाग की अधिसूचना के बाद स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने भी प्लस टू शिक्षक नियुक्ति नियमावली में बदलाव कर दिया है। साथ ही शिक्षक व प्रयोगशाला सहायक की नियुक्ति को लेकर अधियाचना भेजने की तैयारी पूरी कर ली गई है। इस सप्ताह कार्मिक विभाग को अधियाचना भेज दी जाएगी। राज्य में इकतीस सौ बीस प्लस टू शिक्षक व छः सौ नब्बे प्रयोगशाला सहायक की नियुक्ति की जाएगी। यहाँ बताते चले कि दोनों परीक्षाओं को लेकर शिक्षा विभाग ने पूर्व में भी अधियाचना जेएसएससी को भेजी थी। Jharkhand हाईकोर्ट द्वारा नियुक्ति नियमावली रद्द किए जाने के बाद जेएसएससी ने अधियाचना वापस कर दी थी। नियमावली में संशोधन के बाद फिर से अधियाचना भेजी जाएगी।
बिना सूचना बिजली कटौती करने पर वितरण कंपनियों को देना होगा मुआवजा। राज्य विद्युत नियामक आयोग ने स्पष्ट कहा है कि बगैर सूचना के बिजली कटौती पर उपभोक्ता मुआवजे का हकदार है। आयोग ने कहा है कि बिजली कटौती होती है तो उपभोक्ता मुआवजे का हकदार है। वितरण कंपनियां यदि बिना किसी सूचना के कटौती करते हैं तो उपभोक्ताओं को मुआवजा देना पड़ेगा। बुधवार को आयोग की सलाहकार समिति की बैठक में इस बात की जानकारी दी गई। समिति के सदस्य शीला गाई Ranchi की हेमलता उरांव ने कहा है कि बिजली वितरण निगम के अधिकारी गांव में दो दिन बिताए। उन्होंने दावा किया है कि गांव में छः घंटे से ज़्यादा बिजली नहीं रहती। इस पर बिजली वितरण निगम के अधिकारियों ने आपत्ति जताई है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति के तहत स्कूलों में योग व खेलकूद किया गया अनिवार्य। राज्य सरकार ने राज्य के सभी सरकारी व सहायता प्राप्त स्कूलों में नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के तहत आदर्श दिनचर्या को लागू करने का निर्णय लिया है। यह आदर्श दिनचर्या Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद द्वारा तैयार की गई है, जिसे अनिवार्य रूप से लागू कराने के निर्देश सभी जिलों को दिए गए। आदर्श दिनचर्या में योग, शारीरिक स्वास्थ्य की शिक्षा व खेलकूद को भी अनिवार्य किया गया है। बता दें, आदर्श दिनचर्या के तहत स्कूलों में प्रत्येक कार्य दिवस में सुबह आठ बजकर पैंतालीस मिनट पर लंबी घंटी लगाना सुनिश्चित किया जाएगा। इसी तरह ग्रीष्मकालीन कक्षाओं के समय सुबह छः बजकर पैंतालीस मिनट पर लंबी घंटी लगाई जाएगी। Jharkhand में मेडिकल प्रोटेक्शन एक्ट लागू, दो साल की सजा का प्रावधान। राज्य मंत्रिपरिषद की बैठक में बुधवार को Jharkhand मेडिकल प्रोटेक्शन एक्ट के प्रारूप को स्वीकृति प्रदान कर दी गई है। एक्ट में Jharkhand चिकित्सा सेवा से संबद्ध व्यक्तियों और संस्थानों को हिंसा एवं संपत्ति के नुकसान से बचाने के लिए तैयार विधेयक में चिकित्सकों और स्वास्थ्य कर्मियों की सुरक्षा की बात कही गई है। अब यह विधेयक के रूप में सदन में पेश किया जाएगा, जहां से स्वीकृति मिलने के बाद कानून का रूप ले लेगा। इसके अनुसार चिकित्सा सेवा से जुड़े लोगों अथवा संस्थानों को नुकसान पहुंचाने वाले लोगों को कार्रवाई के दायरे में लाया जाएगा। स्पीकर ने स्लोगन लिखे कपड़े पहनकर विधानसभा आने पर लगाई रोक। विधानसभा में विरोध दर्ज करने के लिए विधायक स्लोगन लिखे हुए कपड़े पहनकर नहीं आ सकेंगे। विधानसभा अध्यक्ष रविन्द्रनाथ महतो ने बुधवार को पक्ष विपक्ष के बीच तानातानी के बाद यह नियम दिया है। उल्लेखनीय है कि नियोजन नीति को लेकर विरोध दर्ज कराने के लिए भाजपा विधायक साठ चालीस नाई चलतो और उन्नीस सौ बत्तीस का क्या हुआ संबंधित नारा लिखा हुआ भगवा रंग के टी शर्ट का उपयोग कर रहे थे। इस वजह से लगातार तीसरे दिन हंगामे के कारण बार बार सदन की कार्रवाई स्थगित करनी पड़ी। बता दें, बुधवार को भाजपा विधायक मुख्यमंत्री से नियोजन नीति पर जवाब देने की मांग को लेकर अड़े थे।
सेना में अग्निवीरों की भर्ती के लिए बढ़ाई गई तारीख। Jharkhand के सभी 24 जिलों के पात्र अग्निवीर उम्मीदवारों के सामान्य प्रवेश परीक्षा के लिए रजिस्ट्रेशन करने की तारीख को बढ़ा दिया गया है। अग्निवीर उम्मीदवारों के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कराने के लिए 20 मार्च तक बढ़ा दी गई है। बता दें, अविवाहित युवकों और महिला उम्मीदवारों के लिए general duty clerk, store keeper, trackman, Agniveer तकनीकी, अग्निवीर महिला, पुलिस, सोल्जर, टेक्निकल, नर्सिंग समेत कई अन्य पदों के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन अभी ओपन है। अग्निवीरों की भर्ती के लिए निकाली गई इस वैकेंसी में एक अक्टूबर को साढ़े सत्रह से इक्कीस वर्ष की आयु को पूरा करने वाले अभ्यर्थी योग्य उम्मीदवार हैं। सेना में अग्निवीर बनने के लिए पहले पंद्रह मार्च तक ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन का समय था, जिसे अब बीस मार्च कर दिया गया है। Jharkhand विधानसभा में नियोजन नीति को लेकर विपक्ष का हंगामा। Jharkhand विधानसभा बजट सत्र की शुरुआत बीते 27 फरवरी को हुई थी। होली के अवकाश के बाद फिर से इसकी शुरुआत हुई। बता दें, पिछले दिनों की तरह विधानसभा के बाहर सरकार की नियोजन नीति को लेकर भाजपा विधायकों का हंगामा जारी रहा। उन्होंने हाथ में तख्तियां लेकर राज्य सरकार के खिलाफ खूब नारेबाजी की। इतना ही नहीं, भाजपा विधायक वेल में भी घुस गए और साठ चालीस नए चलतो, बांग्लादेशी नए चलतो के नारे लगाए। इस दौरान हैरान करने वाली बात यह रही कि सत्तारूढ़ झामुमो के विधायक लोबिन हेम्ब्रम ने भी विपक्ष का साथ देते हुए सरकार की घेराबंदी की। साठ चालीस नाई चलतों का गरमाया रहा मुद्दा। नियोजन नीति में साठ चालीस का अनुपात Jharkhand सरकार के लिए गले की फांस बन गई है। पूरे राज्य का सियासी पारा हाई है। इसका असर तेरह मार्च से दोबारा शुरू हुई सदन की कार्रवाई में दिख रहा है। विपक्ष लगातार हमलावर हो रही है और मुख्यमंत्री नियोजन नीति के मुद्दे पर मौन हैं। नियोजन नीति में बाहरी के चालीस प्रतिशत शामिल करने से युवाओं में रोष है। उनका कहना है कि ऐसे में बाहरी लोगों का दबदबा यहाँ की परीक्षाओं में होगा, इससे यहाँ के मूल निवासी के हक का हनन होगा। युवा मुख्यमंत्री से यह भी सवाल कर रहे हैं कि उन्नीस सौ बत्तीस के दावों का क्या हुआ। बाबूलाल मरांडी के ट्विटर पर मचा घमासान। वरिष्ठ भाजपा नेता और Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने Jharkhand के शिक्षा मंत्री सह आबकारी मंत्री जगरनाथ महतो के बीमार होने पर ट्वीट कर कहा है कि छत्तीसगढ़ कंपनी के शराब घोटाले के कारनामे का दबाव में रहने के कारण शिक्षा मंत्री बीमार पड़ गए। जिस तरह से दिल्ली में शराब घोटाले के बाद स्थिति बनी है, उस प्रभाव को जगरनाथ महतो झेल नहीं पाए और वह बीमार पड़ गए। बाबूलाल मरांडी के इस ट्वीट के बाद Jharkhand की राजनीति में बयानबाजी का दौर शुरू हो गया। कांग्रेस ने जहां इस पूरे मामले को संवेदनहीनता की पराकाष्ठा बताया, वहीं Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने इसे बाबूलाल मरांडी का नया स्क्रिप्ट कहा है।
बाबूलाल मरांडी ने कहा, टी शर्ट से स्पीकर को क्यों है ऐतराज। पूर्व मुख्यमंत्री और भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने राज्य सरकार पर निशाना साधते हुए कहा है कि युवाओं के भविष्य को लेकर सरकार थोड़ी सी भी चिंतित नहीं है। उन्होंने विधानसभा में मीडिया कर्मियों से बात करते हुए कहा है कि जिस तरह से सरकार के द्वारा साठ चालीस नियोजन नीति लाई गई, उससे पूरे राज्य भर के युवा में नाराजगी है। इसीलिए हम लोग सदन में मुख्यमंत्री से इस पर जवाब मांग रहे हैं तो सरकार इससे भाग रही है। सदन में लगातार भाजपा के साथ साथ सरकार के कई विधायक भी यह चाहते हैं कि नियोजन नीति में हुए संशोधन को पटल पर रखा जाए, लेकिन सरकार इससे भाग रही है। बता दें, नियोजन नीति को लेकर भाजपा विधायकों के द्वारा गेरुआ टी शर्ट पहनकर लगातार सदन में आने पर स्पीकर के द्वारा आपत्ति जताई जाने पर बाबूलाल मरांडी ने टिप्पणी की है। उन्होंने कहा है कि स्पीकर महोदय को भाजपा विधायकों की टी शर्ट से यदि ऐतराज है तो मुख्यमंत्री को कहे सदन में भाजपा विधायकों की मांग के अनुरूप नियोजन नीति पर खड़े होकर राज्य की जनता को बताए। सरहुल पर तीन दिनों की सरकारी अवकाश घोषित करने की मांग। प्राकृतिक पर्व सरहुल पर राज्य भर के आदिवासी संगठन तीन दिनों का सरकारी अवकाश देने की मांग को लेकर लगातार मुखर रहे हैं। अब इस मुद्दे पर सरकार के धार्मिक संगठन राजी पड़हा सरना प्रार्थना सभा ने राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, राज्यपाल और मुख्यमंत्री से मिलने की बात कही है। इस संबंध में राजी पड़हा सरना प्रार्थना सभा के केंद्रीय महासचिव विद्यासागर केरकेट्टा ने कहा है कि उनके संगठन के साथ साथ राज्य भर के तैंतालीस के करीब सरना के सामाजिक और धार्मिक संगठन हैं, जो सरहुल पर्व की छुट्टियों को बढ़ाने की मांग के समर्थन में हैं। पेशा नियमावली के लिए अड़े लोबिन, स्पीकर पर उठाए सवाल। राज्य में पेशा नियमावली के गठन की मांग को लेकर प्रश्नकाल के दौरान झामुमो विधायक लोबिन हेम्ब्रम ने अपनी ही सरकार पर गंभीर सवाल खड़े कर दिए हैं। उन्होंने सरकार से पूछा है कि क्या यह बात सही है कि सभी विभागों को नियमावली बनाकर संवैधानिक रूप से पंचायतों को सुदृढ़ करना था, जिस पर अभी तक कोई पहल नहीं हुआ। जवाब में संसदीय कार्य मंत्री ने कहा है कि इस मसले को लेकर अब तक बारह विभागों का रिपोर्ट आ गया है। शेष तीन विभागों की रिपोर्ट आते ही पेशा नियमावली का गठन कर दिया जाएगा। इस जवाब पर असंतोष जताते हुए लोबिन हेम्ब्रम ने कहा है कि सरकार को यह बताना चाहिए कि आखिर इसकी समय सीमा क्या होगी। लोबिन ने कहा है कि पूर्व में जब रघुवर दास के नेतृत्व में राज्य में सरकार थी, तब झामुमो का एक प्रतिनिधिमंडल राज्यपाल से मिलकर पेशा नियमावली बनाकर आदिवासी का अधिकार सुरक्षित करने की मांग रखी थी। मैट्रिक की परीक्षा देने जा रही आर्मी जवान की बेटी को हाईवा ने कुचला। आर्मी पब्लिक स्कूल की दसवीं क्लास की छात्रा सिमरन मैट्रिक का एग्जाम दे रही थी। उसका सेंटर केंद्रीय विद्यालय में पड़ा था। बुधवार को अपने नाना के साथ स्कूटी से एग्जाम सेंटर के लिए निकली थी, लेकिन घर से निकलने के बाद कुछ ही दूर दीपाटोली आर्मी कैंट के पास एक तेज गति से हाईवा ने स्कूटी को जोरदार टक्कर मार दी।
टक्कर लगने की वजह से सिमरन सड़क पर गिर पड़ी। इसी बीच उसके सर पर हाईवा का चक्का चढ़ गया, जिससे मौके पर ही सिमरन की दर्दनाक तरीके से मौत हो गई। नियुक्ति नियमावली से अंगिका भाषा हटाने पर ज्ञापन सौंपा। Jharkhand प्रदेश अंगिका समाज ने Jharkhand सरकार द्वारा नियुक्ति नियमावली से अंगिका भाषा को हटाने को अनुचित बताया। इस मामले को लेकर संगठन के प्रतिनिधियों ने बुधवार को महगामा की विधायक दीपिका पांडे से धुरवा स्थित आवास में मुलाकात की और उन्हें ज्ञापन सौंपा है। Jharkhand में प्लस टू स्कूलों में इकतीस सौ बीस शिक्षकों की नियुक्ति होगी। Jharkhand के प्लस टू स्कूलों में इकतीस सौ बीस शिक्षकों और छः सौ नब्बे प्रयोगशाला सहायक की नियुक्ति होने वाली है। इस बाबत Jharkhand शिक्षक नियुक्ति नियमावली में बदलाव किया गया है। गौरतलब है कि प्रदेश में शिक्षक नियुक्ति नियमावली में संशोधन के पश्चात नियुक्ति की प्रक्रिया भी शुरू कर दी गई है। शिक्षक एवं प्रयोगशाला सहायक की नियुक्ति को लेकर जल्द अधियाचना भेजी जाएगी। बता दें, प्लस टू स्कूलों में शिक्षक नियुक्ति को लेकर स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग इसी सप्ताह कार्मिक विभाग के अधियाचना भेजेगा। बता दें कि Jharkhand के प्लस टू स्कूलों में इकतीस सौ बीस शिक्षक और छः सौ नब्बे प्रयोगशाला सहायक की नियुक्ति की अधियाचना पहले भी भेजी गई थी। निजी स्कूलों में शिक्षा शुल्क वृद्धि का विरोध। मुसाबनी प्रखंड में निजी स्कूलों में शिक्षा शुल्क वृद्धि के विरोध में झामुमो के कार्यकर्ताओं ने बुधवार को वीडियो के माध्यम से एसडीओ को ज्ञापन सौंपा। ज्ञापन में कहा गया है कि प्रखंड में संचालित विभिन्न निजी स्कूलों में मनमाने तरीके से शिक्षा शुल्क में वृद्धि की जा रही है। साथ ही विद्यालय से ही पुस्तक बिक्री के नाम पर अभिभावकों को भयादोहन किया जा रहा है। साथ ही निजी स्कूलों के प्रबंधक समिति की बैठक प्रखंड कार्यालय में आयोजित करने की मांग की गई है। मंत्री जोबा मांझी ने की समीक्षा, लाभुकों को समय पर मिले योजनाओं का लाभ। मंत्री जोबा मांझी की अध्यक्षता में बुधवार को महिला बाल विकास एवं सामाजिक सुरक्षा विभाग द्वारा संचालित योजनाओं की समीक्षा की गई। बैठक में 24 जिलों के जिला समाज कल्याण पदाधिकारी शामिल हुए। आंगनबाड़ी केंद्रों में सेविका एवं सहायिका के चयन की प्रगति, भवन, बिजली, चापाकल, शौचालय निर्माण की स्थिति, पूरक पोषाहार कार्यक्रम का संचालन व सावित्रीबाई फुले किशोरी समृद्धि योजना के क्रियान्वयन की समीक्षा की गई। कहा गया है कि योजनाओं का लाभ लाभुकों तक समय पर पहुंचे, इसके लिए सभी को हर संभव प्रयास करने की जरूरत है। 20 मार्च से सदर अस्पताल Ranchi में हृदय रोग विशेषज्ञ करेंगे इलाज। सरकारी अस्पताल में तेजी से मरीजों के हित में सुविधा बढ़ाने के मामले में अगर देश भर में किसी अस्पताल का नाम आएगा तो वह Ranchi का सदर अस्पताल होगा। बता दें, यहाँ कोविड के बाद से अस्पताल में काफ़ी सुविधाएँ बढ़ी है। यह पीडियाट्रिक सर्जरी, यूरोलॉजी यूनिट शुरू करने वाला राज्य का पहला सरकारी अस्पताल तो था ही, अब यहाँ कार्डियोलॉजी यूनिट की भी शुरुआत होगी। 20 मार्च से सदर अस्पताल में हृदय रोग विशेषज्ञ दिल के मरीजों का इलाज करेंगे। ओपीडी शुरू होने के बाद रिम्स का भार काफ़ी हद तक कम हो जाएगा।
गढ़वा में प्रेमिका से मिलने पहुंचा घर प्रेमी, ग्रामीणों ने करवा दी शादी। Jharkhand के गढ़वा जिले के भवनाथपुर थाना क्षेत्र के प्रेमिका से मिलने उसके घर पहुंचे प्रेमी को मनोकामना पूरी हो गई। बता दें, इस दौरान ग्रामीणों ने प्रेमी और प्रेमिका को पकड़कर मंदिर में शादी करवा दी। घटना का एक वीडियो वायरल हो रहा है। जानकारी के अनुसार मामला भवनाथपुर थाना क्षेत्र के कुंवर टिक्का टोला गांव का है। बताया जा रहा है कि बालिग दोनों प्रेमी युगल थाना क्षेत्र के अलग अलग पंचायत के रहने वाले हैं। दोनों की शादी पंचायत प्रतिनिधियों की मौजूदगी एवं परिजनों की सहमति से कराई गई है। Jharkhand की ओर बढ़ रहा बाघ। गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान से तमोर पिंगला होते बलरामपुर जिले में घुसा बाघ अब Jharkhand की सीमा पर पहुंच गया है। बुधवार सुबह बलरामपुर थाना क्षेत्र के ग्राम बरदर में बाघ के पैरों के निशान मिले हैं। बरदर से Jharkhand की सीमा लगी हुई है। वन विभाग इस प्रयास में लगा हुआ है कि बाघ बलरामपुर जिले की सीमा को पार कर Jharkhand के पलामू टाइगर रिजर्व में प्रवेश कर जाए। इधर बाघ के स्वतंत्र विचरण करने से बरदर सहित आसपास के गांव में भय का माहौल बना हुआ है। वन विभाग द्वारा लगातार क्षेत्र में मुनादी कराई जा रही है। गांव वालों को जंगल न जाने की सलाह दी गई है। सरहुल की छुट्टी 24 मार्च को आदेश जारी। सरहुल की छुट्टी अब 24 मार्च शुक्रवार को होगी। इसका आदेश कार्मिक विभाग के अवर सचिव ब्रज माधव ने 15 मार्च को जारी कर दिया है। यानी कि अब 24 मार्च को राज्य के सभी सरकारी कार्यालयों में सार्वजनिक अवकाश रहेगा। बता दें कि इससे पहले राज्य सरकार द्वारा अधिसूचित सरकारी छुट्टियों की सूची में सरहुल का अवकाश 23 को घोषित था, लेकिन रामदयाल मुंडा जनजातीय केंद्र से सरकार को यह जानकारी मिली कि पूरे राज्य में 24 मार्च दिन शुक्रवार को ही सरहुल मनाया जा रहा है। कार्मिक विभाग में अवकाश संबंधी आदेश में संशोधन किया है। पूर्वी सिंहभूम में चिकन पॉक्स के 28 संक्रमित मिले। पूर्वी सिंहभूम जिले में अलग अलग जगहों पर लगातार चिकन पॉक्स के मरीज मिल रहे हैं। जिला सर्विलांस विभाग ने अब तक आठ जगहों से चौवन लोगों के खून के नमूने जांच के लिए एमजीएम मेडिकल कॉलेज भेजे। इसकी रिपोर्ट में 28 लोगों में चिकन पॉक्स की पुष्टि हुई है। बता दें, मई 2022 से मार्च 2023 तक एक चिकन पॉक्स के मरीज मिले हैं। महामारी रोग विशेषज्ञ डॉक्टर असद के अनुसार चिकन पॉक्स वायरस से फैलने वाली संक्रामक बीमारी है। वयस्क लोगों की तुलना में बच्चों में यह बीमारी अधिक होती है। यह वायरस व्यक्ति के थूक, खांसी व छींक से बाहर निकलते हैं तथा सांस लेने से दूसरे के शरीर में पहुंच जाते हैं। उन्होंने कहा है कि चिकन पॉक्स का टीका लेकर इस बीमारी से बचा जा सकता है।
आईआरबी जवान आत्महत्या मामले में सार्जेंट सस्पेंड। पलामू के लेस्लीगंज प्रखंड मुख्यालय स्थित जैप आठ कैंप में बुधवार की सुबह आईआरबी तीन के जवान ने कैंप परिसर में कथित तौर पर आत्महत्या कर ली। ऐसे में इस मौत से आक्रोशित अन्य जवान आंदोलन पर उतर आए हैं। जवानों ने सार्जेंट कमलेश दुबे के साथ मारपीट की है। पलामू के पुलिस अधीक्षक सह जैप के समादेष्टा चंदन कुमार सिन्हा सूचना मिलने के बाद लेस्लीगंज कैंप पहुंचे, जहां आक्रोशित जवानों ने एसपी सह जैप समादेष्टा के समक्ष डीएसपी, सार्जेंट व लाइनमैन के खिलाफ जमकर हंगामा किया। वहीं डीएसपी ने सभी आरोपों को सिरे से खारिज करते हुए निराधार बताया। इससे पहले जवानों ने डीएसपी, सार्जेंट व लाइनमैन को बर्खास्त करने की मांग कर रहे थे। इस गहमागहमी के बीच जवानों ने सार्जेंट कमलेश दुबे के साथ मारपीट भी किया है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.